Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे पुरानी पड़ी हुई long skirt से प्लाज़ो बनाना। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा umbrella cut plazo बन के रेडी हुआ है। तो बहुत आसान है इसको घर में बनाना। तो पाँच से दस मिनट में ये रेडी हो जाता है। तो ये देखिए, ये मेरी डॉटर के पास पुरानी स्कर्ट पड़ी हुई थी, long skirt, जो कि पहले तो बहुत फैशन में थी, लेकिन आजकल इसका कोई भी ट्रेंड नहीं है। तो ये बिल्कुल बेकार हमारी अलमीरा में पड़ी हुई थी। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसका एक trendy सा प्लाज़ो बनाया जाए। तो आज इसलिए मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि अगर आपके पास भी कोई ऐसी long skirt पड़ी है तो आप भी trendy सा प्लाज़ो बना के तो अपनी डॉटर को दीजिए। तो बहुत ही ब्यूटीफुल सा ये प्लाज़ो बन के रेडी होगा। ये देखिए, ये बिल्कुल डिवाइडर जैसे प्लाज़ो बन के रेडी हो गया है। तो अगर आप चाहें तो इसको कुर्ती के साथ वेयर कर सकते हैं या फिर टॉप के साथ वेयर कर सकते हैं। तो ये यूज़ में हमारी जो स्कर्ट है वो आ जाएगी इससे। तो प्लाज़ो का तो आजकल बहुत ट्रेंड है, वो भी जो umbrella प्लाज़ो है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि कैसे मैंने बहुत आसानी से इसको बनाया है। तो ये हमारे पास स्कर्ट है, ये बहुत ही प्रिटी सी कॉटन की स्कर्ट है, बहुत ही ब्यूटीफुल कॉटन का इसका फैब्रिक है। तो ये देखिए, ऐसे मैंने इसको फोल्ड कर लिया है। तो इसको हम बिल्कुल इक्वल करते हुए ऐसे फोल्ड कर लेंगे। सबसे पहले बिल्कुल अच्छे से हमें सेट करके इसको बिछा लेना है। तो जो बंद साइड है वो खुद की तरफ रखनी है और जो ओपन साइड है वो दूसरी तरफ रखनी है। हमें जो cutting है वो बंद साइड से करनी होगी। तो अच्छे से सेट करना है पहले हमें फैब्रिक को। तो ये देखिए, बहुत अच्छे से फैब्रिक को सेट करेंगे और सबसे पहले हम लेंथ देख लेंगे। तो 40 यहाँ से अगर लेंथ है तो मुझे 40 ही लेंथ चाहिए। तो अब हम ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम ये सबसे पहले तो ध्यान रखेंगे कि जो बंद साइड है वो अपनी तरफ होनी चाहिए और जो ओपन है वो दूसरी तरफ होनी चाहिए। तो बंद साइड से हम इसकी मार्किंग करेंगे, यहाँ से इलास्टिक से शुरू करेंगे और यहाँ तक हमें क्रॉच एरिया जो है 15 इंच लेना है। ये देखिए 15 इंच यहाँ से लेंगे तो ये 2 इंच अंदर की ओर हम मार्किंग कर देंगे। तो बस इतनी सी ही इसकी मार्किंग है। तो यहाँ से हम गोलाई देते हुए नीचे जो इनर लेग है वहाँ पे ये सारी 1 इंच का मार्जिन छोड़ते हुए ये लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ से गोलाई देते हुए ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे।
तो बस इतनी सी ही इसकी मेजरमेंट है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि हमें कैसे इसकी cutting करनी है। तो ये जहाँ हमने मार्किंग की है इसकी, वहाँ से हम इसकी cutting कर देंगे। बिल्कुल इक्वल फैब्रिक को रखना है और सिर्फ इस मार्किंग को हमें cutting कर देना है। यहाँ से गोलाई से टर्न कर देना है और ये हमारी जो है प्लाज़ो की cutting हो चुकी है। <clears throat> तो अब हम ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको डिवाइड करके दिखाती हूँ। ये देखिए, ये सेंटर में इसकी cutting हो चुकी है। तो इसका जो हमारा मोहरी है वो 21 इंच तैयार, ये देखिए 21 इंच तैयार मोहरी इसकी बनेगी, जो कि umbrella प्लाज़ो में बहुत अच्छी लगती है पहनी हुई। तो अब हम इसको उल्टा कर लेंगे। इसको उल्टा करने के बाद हम अच्छे से इसको सेट करके बिछाएंगे। ये देखिए अच्छे से इसको सेट करते हुए बिछा लेंगे। बिल्कुल इक्वल कर देंगे इसका फैब्रिक। तो अब हम फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ से मैं आपको मार्किंग करके दिखाती हूँ कि आधा या एक इंच अंदर दबाव में लेते हुए हमें ये सिलाई लगा देनी है। ये जहाँ जहाँ पे मैं मार्किंग कर रही हूँ यहाँ पे गोलाई में सिलाई लगानी है, वी कट नहीं बनाना है, यहाँ से गोलाई में लगानी है। तो ये जो जहाँ पे मैंने मार्किंग की है यहाँ पे हम डबल सिलाई लगा देंगे, तो हमारा जो प्लाज़ो है वो बनके रेडी हो जाएगा। तो मैं आपको सिलाई लगा के फिर रेडी करके इसको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने सिलाई लगा ली है और उसको सीधा भी कर लिया है। तो ये देखिए कितना प्रिटी सा हमारा जो प्लाज़ो है, ये बिल्कुल सफाई से हमारी सिलाई लगी है और प्लाज़ो बन के रेडी हो गया है। तो ये देखिए कितना खुला इसका जो पहुंचा बना है मोहरी, तो 20 से 21 इंच इसकी मोहरी बन गई है। तो ये बहुत ही प्रिटी सा हमारा प्लाज़ो बन के रेडी हो गया है। तो जो बिल्कुल बेकार पड़ी हुई स्कर्ट थी उससे ये बिल्कुल यूज़ में आने के लिए हमारा प्लाज़ो बन के रेडी है। तो आप भी ऐसे ही अगर आपके पास कोई भी स्कर्ट पड़ी है पुरानी तो आप भी उसको reuse कीजिए और ऐसे प्लाज़ो बना के उसको यूज़ कीजिए। ये कुर्ती के साथ भी वेयर किया हुआ बहुत अच्छा लगेगा। अगर इसके साथ हम पैरेट कलर की प्लेन कुर्ती बनाएंगे तो ये बहुत ही अच्छा एक सूट बन जाएगा हमारा। तो अगर आप चाहें तो इसको टॉप के साथ भी वेयर कर सकती हैं।
तो ये बहुत ही प्रिटी सा हमारा जो प्लाज़ो है वो बन के रेडी हो चुका है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये पुरानी पड़ी हुई स्कर्ट को कैसे reuse करके हमने ये प्लाज़ो क्रिएट किया है। तो होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ज़रा सी भी ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको कुछ भी इसमें समझ नहीं लगा है तो आप कमेंट्स में मुझको पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली इसका रिप्लाई करूँगी। तो ऐसी यूज़फुल और भी वीडियोस अगर आपको देखनी है तो आप मेरे चैनल में विज़िट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल में आपको ऐसी यूज़फुल वीडियोस मिलती रहेंगी और मेरे चैनल में आपको ब्यूटी एंड stitching से रिलेटेड और भी बहुत सी वीडियोस मिलती रहेंगी। Bye bye, take care.